Uttar Pradesh Rajshree Tandon open university Prayagraj में आपका स्वागत है। मैं doctor Sushma Chauhan school of sciences से आज आपको U G B Y one zero two plant physiology की unit two absorption of water के बारे में बताऊंगी। Absorption of Water को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया है और इसको लेक्चर वन और लेक्चर टू के फॉर्म में हम आपको कंप्लीट करेंगे। तो अब हम आते हैं यहाँ पर टॉपिक के ऊपर, Absorption of Water. Absorption of Water का मतलब क्या है? पानी को लेना, एब्जॉर्ब करना। जैसे कि आप जानते हैं कि पानी एक बहुत ही आवश्यक चीज़ है। कहा जाता है जल ही जीवन है। लाइफ के जहाँ कहीं भी है वहाँ पर वाटर बहुत ही इसेंशियल होता है, चाहे वो प्लांट ही क्यों ना हो, क्योंकि प्लांट भी लिविंग ऑर्गेनिज्म की श्रेणी में आते हैं। तो प्लांट को पानी की आवश्यकता क्यों होती है? सबसे पहली चीज़ तो ये है कि प्लांट जो है वो भी एक सेल से बना हुआ होता है और सेल के अंदर हम जानते हैं कि प्रोटोप्लाज्म होता है और उस प्रोटोप्लाज्म में मैक्सिमम पोर्शन जो होता है वो वाटर का होता है, इसलिए प्लांट को वाटर की आवश्यकता होती है। इसके अलावा प्लांट में टर्जिडिटी की जो कंडीशन होती है, मतलब जब वो पूरी तरह से फैला हुआ होता है या जो आप प्लांट का शेप देखते हैं, उस शेप को मेंटेन करने के लिए भी प्लांट को वाटर की आवश्यकता होती है, इसीलिए प्लांट को वाटर एब्जॉर्ब करने की आवश्यकता होती है। इसके अलावा जो भी बायोलॉजिकल प्रोसेसेस होती हैं प्लांट के अंदर, वो सब हाइड्रेटेड कंडीशन में होती हैं। हाइड्रेटेड कंडीशन का मतलब जब प्रोटोप्लाज्म में वहाँ पर पानी मौजूद होगा, जैसे कि रेस्पिरेशन की प्रोसेस है, उसके लिए उसको पानी चाहिए होता है। फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस है, उसके लिए उसको पानी चाहिए होता है। इसके अलावा ग्रोथ जो होती है प्लांट में, उसके लिए भी उसको पानी की आवश्यकता होती है। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्टेशन का प्रोसेस होता है प्लांट में, जैसे ऊपर के पार्ट में जो उसका एरियल पार्ट होता है प्लांट का, उसमें की भोजन बनता है, तो वो ऊपर के पार्ट में बनने के बाद प्लांट के सारे पार्ट्स में ट्रांसपोर्ट होता है ऊपर से नीचे की तरफ, तो वो भी लिक्विड कंडीशन में ही जाता है, तो इसलिए उसके लिए भी पानी की आवश्यकता होती है। सॉइल से जब मिनरल्स आपके एब्जॉर्ब करता है प्लांट, तो उसका जो ऊपर के पार्ट में ट्रांसपोर्टेशन होगा वो भी वाटर के ही द्वारा लिक्विड कंडीशन में होता है, तो इसलिए प्लांट को वाटर की आवश्यकता होती है और बिना वाटर के, बिना पानी के प्लांट सर्वाइव नहीं कर सकता है। अगर कभी प्लांट के पास पानी की कमी हो जाए, क्योंकि प्लांट में एक फिनोमिना होता है ट्रांसपिरेशन का, उस ट्रांसपिरेशन के फिनोमिना को आप अगले यूनिट में पढ़ेंगे, लेकिन उसके द्वारा पानी का लॉस होता है। तो जब पानी का लॉस होता है तो प्लांट सूखने लगता है, तो वो सूखे ना, इसके लिए भी विल्टिंग ना हो प्लांट में, इसके लिए भी उसे पानी चाहिए होता है जिससे वो अपनी टर्जिडिटी को मेंटेन कर सके। तो इस तरह से आपने देखा कि वाटर जो है वो किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए, प्लांट के लिए बहुत ही इसेंशियल होता है, बहुत ही आवश्यक होता है। अब अगर उसको पानी चाहिए तो वो पानी कहाँ से लेगा, क्योंकि प्लांट जो होता है वो कहाँ होता है, सॉइल में होता है। और जब प्लांट सॉइल में है तो प्लांट का जो दूसरा पार्ट होता है रूट, वो आपके सॉइल के अंदर होती है। तो प्लांट को जो पानी मिलता है वो सॉइल के द्वारा मिलता है और वो सॉइल के द्वारा ही पानी को एब्जॉर्ब करता है। अब देखिए, अभी हमने आपको जो बताया वो role of water in plant था और प्लांट को किस लिए उसकी आवश्यकता होती है उसके बारे में आपने देखा। इसके बाद हम आगे चलते हैं यहाँ पर सॉइल वाटर रिलेशन। जो वाटर होता है वो कहाँ होता है, सॉइल में होता है। और सॉइल में ये वाटर कहाँ से आता है, बारिश का जो पानी होता है उसके द्वारा आता है। तो बारिश का पानी जो सॉइल में जाता है वो इन पांच कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है: gravitational water, capillary water, hygroscopic water, run away water and chemically combined water. अब हम पहले आते हैं ग्रेविटेशनल वाटर पे। जब पानी आपका बरसता है तो पहले तो वो ऊपर की जो सॉइल की सतह होती है वह उसको सैचुरेट करता है। जब ऊपर की सतह संतुष्ट हो जाती है पानी से तो उसके पश्चात पानी जो है वो अंदर सॉइल में या ज़मीन में ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, जिसकी वजह से वो पानी अंदर पेनिट्रेट करता है सॉइल पार्टिकल के बीच से और वो ग्रेविटी में चला जाता है। वो पानी कहलाता है ग्रेविटेशनल वाटर। इस ग्रेविटेशनल वाटर को प्लांट एब्जॉर्ब नहीं कर सकते हैं, प्लांट इसको नहीं एब्जॉर्ब कर सकते, लेकिन ये वो पानी है, अगर हमको कभी आवश्यकता होती है तो हम लोग बोर करके जो पानी ज़मीन से निकालते हैं वो आपका ये ग्रेविटेशनल वाटर होता है, चाहे उसको हम अपने उपयोग में लाएं या आपने देखा होगा ट्यूबवेल वगैरह से जो इरिगेशन का काम, सिंचाई का काम पेड़ पौधों के लिए, खेतों के लिए किया जाता है, तो वो वहाँ पर भी ग्रेविटेशनल वाटर ही होता है। अब हम आते हैं दूसरे पर, वो है कैपिलरी वाटर। ग्रेविटेशनल वाटर जो आपका ग्रेविटी में चला गया, इसके अलावा सॉइल में जो नॉन कोलाइडल पार्टिकल्स होते हैं उनके बीच में जो वाटर मौजूद होता है, जो बारिश का पानी, वो कहलाता है कैपिलरी वाटर। और इस कैपिलरी वाटर में सरफेस टेंशन की वजह से ये ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण नीचे नहीं जा पाता है। और यही कैपिलरी वाटर है जो प्लांट अपनी रूट के द्वारा एब्जॉर्ब करता है। तो प्लांट को जो वाटर अवेलेबल होता है वो ये कैपिलरी वाटर होता है। इसके बाद देखिए तीसरी कैटेगरी है हाइग्रोस्कोपिक वाटर। हाइग्रोस्कोपिक वाटर बारिश का वो पानी होता है जो कोलाइडल पार्टिकल्स के बीच में कोहेसिव फोर्स के कारण, वाटर के मॉलिक्यूल के बीच में जो कोहेसिव फोर्स होता है जिसके कारण वो रुका रहता है। कोहेसिव फोर्स कहाँ होता है? सेम काइंड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनके बीच में जो फोर्स होता है वो कहलाता है कोहेसिव फोर्स। ये वाटर प्लांट को बहुत स्मॉल क्वांटिटी में प्लांट इस वाटर को यूटिलाइज करता है। अब इसके बाद नेक्स्ट आपका आ रहा है रन अवे वाटर। आपने देखा होगा कि बारिश जब होती है तो पानी जब बहता है तो बहुत सारा पानी आपका बह जाता है, नालियों से, नालों से नदियों में पहुंच जाता है। ये जो पानी आपका बारिश का है रन अवे वाटर, ये किसी काम में नहीं आता है, ये वेस्टेज होता है। और इसी वेस्टेज को रोकने के लिए देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक वाटर हार्वेस्टिंग की बात की है। वाटर हार्वेस्टिंग का मतलब क्या होता है कि जब हम बड़े-बड़े घर बनाते हैं तो जो हमारी छतों का पानी है या बिल्डिंग्स बनाते हैं तो उनका पानी जो है इसी रन अवे वाटर के द्वारा वेस्ट हो जाता है। तो बारिश के उस पानी को कंजर्व करने के लिए हार्वेस्टिंग की जो बात बताई गई है उससे उस पानी को इस तरह से मैनेज कर देते हैं कि वो पानी जो है छत का नालियों में बह करके नहीं जाता है, वो नीचे सॉइल में चला जाता है और सॉइल में जाने के बाद वो ग्रेविटेशनल वाटर और कैपिलरी वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, जिसको हम फ्यूचर में यूज़ कर सकते हैं। अब इसके बाद नेक्स्ट आता है आपका केमिकली कंबाइंड वाटर। सॉइल में हम जानते हैं कि बहुत तरह के मिनरल्स मौजूद होते हैं, तो जो वाटर आपका है जब उन केमिकल्स के साथ कंबाइंड कर लेता है तो वो केमिकली कंबाइंड वाटर कहलाता है। यह केमिकली कंबाइंड वाटर भी प्लांट एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि जो फाइव कैटेगरीज हैं आपके पानी की जो बारिश के द्वारा सॉइल में जाती हैं, उसमें से प्लांट सिर्फ और सिर्फ मैक्सिमम कैपिलरी वाटर को ही एब्जॉर्ब करता है, इसी वाटर को सॉइल एब्जॉर्ब करता है। अब आपने देखा ये सॉइल का पानी में पानी हो गया, किस तरह से ये किस किस कैटेगरी में मौजूद होता है। अब इसके बाद नेक्स्ट है आपका फील्ड कैपेसिटी। फील्ड कैपेसिटी क्या होती है? हर सॉइल की फील्ड कैपेसिटी अलग-अलग होती है। फील्ड कैपेसिटी क्या है? जो रियल वाटर सॉइल अपने अंदर रिटेन करके रखती है, मतलब सॉइल की जो वाटर रिटेन रिटेन करने की कैपेसिटी है वो कहलाती है उस सॉइल की फील्ड कैपेसिटी।
अब आपने देखा यहाँ पर वाटर के बारे में किस किस तरीके का वाटर होता है और कौन सा वाटर प्लांट एब्जॉर्ब कर सकता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं वाटर एब्जॉर्बिंग पार्ट की प्लांट के। प्लांट में वाटर का Absorption कहाँ से होगा? सॉइल से होगा। और सॉइल के अंदर प्लांट का कौन सा पार्ट होता है? रूट होती है। अब उसी रूट के द्वारा ही वाटर का Absorption होता है। रूट जो होती है प्लांट की, उसके फोर जोन्स होते हैं। ये आप देखिए फिगर जैसे यहाँ पे दिया हुआ है। ये पहला हो गया root cap zone. Root cap zone जो होती है वो एकदम नीचे टिप पर होती है और इसके ठीक पीछे ये आपका मेरिस्टेमेटिक रीजन होता है। रूट में जो ये कैप मौजूद होती है, चूँकि रूट सॉइल में पेनिट्रेट करके जाती है तो इसलिए मेरिस्टेमेटिक जोन वो जोन होता है जहाँ पर सेल डिवाइड करती है। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ पर एक कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिससे जब हार्ड सॉइल के अंदर रूट आपकी जाए तो ये जो डेलिकेट पार्ट है, एसेंशियल पार्ट है, ये आपका डैमेज ना हो। अब ठीक यहाँ पे जब सेल्स मेरिस्टेमेटिक रीजन के डिवाइड करेंगे तो इसके पीछे क्या है? जोन ऑफ इलोंगेशन। तो जोन ऑफ इलोंगेशन का मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर सेल्स आपकी इलोंगेट करेंगी। पहला जोन रूट कैप जोन, दूसरा है सेल डिवीजन का जोन, ये जिसको यहाँ पर मेरिस्टेमेटिक रीजन कहा गया है। उसके बाद जोन ऑफ इलोंगेशन, जहाँ पर सेल आपकी डिवाइड कर, जो डिवाइड की है वो ग्रो करेंगी। इसके बाद ये आपका आता है रूट हेयर जोन। वाटर का जो Absorption है प्लांट में वो इन तीनों रीजन में नहीं होता है। मैक्सिमम जो वाटर का Absorption है वो आपका रूट हेयर जोन में होता है। इस जोन में, इस जोन में हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स यहाँ पर देखिए निकले हुए हैं। अब ये देखिए, ये एक सिंगल रूट हेयर है। ये रूट का बाहर वाली लेयर है जिसको हम एपिब्लेमा या एपिडर्मिस कहते हैं। इसी में से ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर जो आपका ये निकला हुआ है, ये एक ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, सिंगल सेल का बना हुआ है। देखिए यहाँ पर कोई पार्टीशन वॉल नहीं है और यही रूट हेयर जो है वाटर को एब्जॉर्ब करने का काम करती है। यहाँ पर बाहर की तरफ ये जो सेल वॉल है, जो इसकी वॉल होती है, इसमें बाहर वाला जो रीजन होता है वो पेक्टिन का बना हुआ होता है और अंदर वाला सेलुलोज का बना हुआ होता है। और बीच में ये देखिए, क्योंकि ये प्लांट सेल है, आपको पता है कि प्लांट सेल के अंदर एक बहुत बड़ा वैक्यूल पाया जाता है, तो ये सेंटर में एक लार्ज वैक्यूल है। इस वैक्यूल के अंदर क्या भरा हुआ है? सेल सैप भरा हुआ है। और इस वैक्यूल और सेल वॉल के बीच का जो ये रीजन आप देख रहे हैं, यहाँ पर क्या है, साइटोप्लाज्म है और यहाँ पर न्यूक्लियस है। तो ये जो रूट हेयर्स मौजूद होती हैं रूट की सरफेस के ऊपर, इसी के द्वारा वाटर सॉइल से एब्जॉर्ब होता है। और जब एब्जॉर्प्शन होता है तो सबसे पहले यहाँ पर क्या होता है, एड्जॉर्प्शन का फिनोमिना होता है। एड्जॉर्प्शन और एब्जॉर्प्शन दो अलग-अलग वर्ड हैं। एड्जॉर्प्शन हमेशा सरफेस पर होता है और अगर कोई चीज़ एब्जॉर्ब होती है तो वो एब्जॉर्ब होकर अंदर जाती है। तो जब ये एब्जॉर्ब हो जाती है उसके बाद फिर वो उसके अंदर जाती है, जिसका कि अलग फिनोमिना है। अब देखिए, आप इस फिगर को देखिए, flow of water from soil solution to xylem sap. ये सॉइल सोल्यूशन है, ये आपका जाइलम सैप है और ये बीच का पोर्शन है। सॉइल सोल्यूशन में कहाँ से एब्जॉर्ब होगा, अभी आपको मैंने बताया रूट हेयर के द्वारा। अब रूट हेयर कहाँ खुल रहा है, रूट हेयर किसका एक्सटेंशन है, एपिडर्मिस का। एपिडर्मिस के बाद अगर हम रूट के स्ट्रक्चर की बात करें तो क्या आएगा, कॉर्टेक्स आएगा। और कॉर्टेक्स के बाद एंडोडर्मिस पेरिसाइकिल के बाद आपका वैस्कुलर सिस्टम आता है, जिसमें कि जाइलम, क्योंकि पानी का ट्रांसपोर्टेशन हमेशा जाइलम के द्वारा होता है प्लांट में। तो यहाँ पर जो वाटर का पोटेंशियल है वो हाई वाटर पोटेंशियल है, यहाँ पर जो वाटर का पोटेंशियल है वो नेगेटिव वैल्यू है वाटर पोटेंशियल की। अब देखिए वाटर पोटेंशियल क्या है, इस वाटर पोटेंशियल के बारे में हमने अपने पहले लेक्चर में, जो पहले यूनिट वन का लेक्चर मैंने लिया था, उसमें मैंने आपको एक्सप्लेन किया हुआ है और उन यूनिट वन में भी एक्सप्लेन है। ये वाटर पोटेंशियल जो है क्या है, वाटर का जो फ्लो है वाटर पोटेंशियल के टर्म्स में एक्सप्लेन किया जाता है। व्हाट, और वो जो वाटर पोटेंशियल है in terms of free energy of water molecule. Water जब प्योर फॉर्म में है तो उसकी फ्री एनर्जी क्या होगी, सबसे ज़्यादा होगी, और जब उसमें कोई भी सॉल्ट या सॉल्यूट डिसॉल्व हो जाएगा तब उसकी जो फ्री एनर्जी है वो कम हो जाती है। अब जब प्योर वाटर है उसकी फ्री एनर्जी ज़्यादा है तो अगर हम उसकी वैल्यू लेते हैं तो उसकी वैल्यू आती है ज़ीरो। अब जब उसमें कोई चीज़ डिसॉल्व हो जाएगी तो यहाँ पर maximum higher water potential zero है, और जब उसमें कुछ डिसॉल्व हो जाएगा तो उसकी वैल्यू क्या होगी, कम होगी। तो जब कम होगी तो ज़ीरो से वो वैल्यू कहाँ जाएगी, नेगेटिव में जाएगी। तो वाटर का जो मोमेंट होगा, या तो हम इसको बोल सकते हैं from high water potential to low water potential, या दूसरे टर्म में हम बोल सकते हैं lower osmotic potential to higher osmotic potential. Cell के अंदर जो ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन है वो ज़्यादा होगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें वहाँ पर वाटर में डिसॉल्व होती हैं, तो हाई ऑस्मोटिक पोटेंशियल हो गया। और सॉइल सोल्यूशन में यहाँ पर कंसंट्रेशन जो होती है डिसॉल्व सब्सटेंसेस की कम होने के कारण यहाँ पर वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा होने से यहाँ पर लो ऑस्मोटिक पोटेंशियल है। तो या तो हम ये कह सकते हैं कि लो ऑस्मोटिक पोटेंशियल से हाई ऑस्मोटिक पोटेंशियल की तरफ वाटर का मूवमेंट होगा, कैसे? रूट हेयर से कॉर्टेक्स होता हुआ जाइलम में पहुंचेगा, या हाई वाटर पोटेंशियल से रूट हेयर और कॉर्टेक्स से होता हुआ जाइलम सैप में पहुंचेगा। कहाँ? जहाँ पर नेगेटिव वैल्यू है वाटर पोटेंशियल की। अब देखिए, इसके बाद अभी आपने देखा कि वाटर जो है कहाँ से प्लांट ले रहा है, सॉइल से ले रहा है, किस तरह से एब्जॉर्ब कर रहा है। एब्जॉर्प्शन के साथ साथ यहाँ पर मैकेनिज्म ऑफ वाटर एब्जॉर्प्शन, मतलब ये जो फिनोमिना हम आपको बता रहे हैं ये इतना सिंपल भी नहीं होता है कि पानी में रूट की हेयर गई और पानी उसके अंदर गया और प्लांट के अंदर चला गया, क्योंकि वो एक सिस्टम है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का, तो वहाँ पर भी बहुत सारी प्रोसेसेस चलती रहती हैं। तो मैकेनिज्म जो वाटर एब्जॉर्प्शन की है ये बहुत सिंपल नहीं होती है कि सीधे सीधे पानी गया और पेनिट्रेट करके उसके अंदर चला गया। यहाँ पर देखिए, रनन नाम के एक साइंटिस्ट ने दो मैकेनिज्म Absorption of Water, या इसको हम अपटेक ऑफ वाटर भी कहते हैं, इसको एक्सप्लेन करने के लिए दो मैकेनिज्म दी हैं। एक है एक्टिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म और दूसरी है पैसिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म। अब देखिए, जो एक्टिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म है ये किन प्लांट्स में होती है? ये उन प्लांट्स में होती है जो वाटर का एब्जॉर्प्शन है एक्टिव एब्जॉर्प्शन मैकेनिज्म के द्वारा उन प्लांट में होता है जो जिनमें जो ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस है या तो नहीं पाया जाता है या स्लो होता है। और पैसिव एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस उन प्लांट्स में होती है जहाँ पर ट्रांसपिरेशन का प्रोसेस प्लांट में बहुत फास्ट होता है, मतलब वो जो ट्रांसपायरिंग प्लांट होते हैं जिसमें वाटर लॉस ट्रांसपिरेशन के द्वारा होता है, उनमें पैसिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म के द्वारा वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। और वो प्लांट जिनमें ट्रांसपिरेशन या तो बहुत स्लो होता है या नॉन ट्रांसपायरिंग प्लांट होते हैं, उसमें एक्टिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म के द्वारा पानी का एब्जॉर्प्शन होता है। अब देखिए, यहाँ पर इस लेक्चर में हम आपको एक्टिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म को एक्सप्लेन करेंगे। पैसिव एब्जॉर्प्शन की मैकेनिज्म को हम इसके बाद जब हम दूसरा लेक्चर डिलीवर करेंगे तो हम वहाँ पर उसको एक्सप्लेन करेंगे। अब बात करते हैं हम, ये जो पहली है एक्टिव एब्जॉर्प्शन की process, mechanism of water absorption की। एक्टिव एब्जॉर्प्शन की प्रोसेस जो है कौन से पौधों में होती है? जहाँ पर ट्रांसपिरेशन या तो बहुत स्लो होता है या होता ही नहीं है।
अब यहाँ पर Absorption किसके द्वारा होगा? रूट के द्वारा होगा। जैसा कि इसका नाम है एक्टिव, मतलब जो रूट्स हैं they are actively involved in the absorption of water. मतलब जो फोर्स रूट को चाहिए, रूट को चाहिए, रूट हेयर को चाहिए Absorption के लिए, वो फोर्स कहाँ जनरेट होता है? रूट इटसेल्फ में ही मौजूद होता है। वो फैक्टर जिसके द्वारा Absorption होगा वो रूट इटसेल्फ में ही मौजूद होता है। अब एक्टिव Absorption की जो प्रोसेस है ये भी दो तरह की होती है। पहला है osmotic theory of active absorption और दूसरी है non osmotic theory of active absorption. Osmotic theory of active absorption में जो Absorption का फिनोमिना होगा वो किसके अकॉर्डिंग चलेगा? Along the concentration gradient. Along the concentration gradient का मतलब ये हुआ कि जो ऑस्मोसिस का फिनोमिना आप पिछले यूनिट में पढ़ चुके हैं या मेरे पिछले लेक्चर में आपने देखा होगा कि जहाँ पर जो वीक सोल्यूशन होता है वहाँ से वाटर का मूवमेंट कहाँ होता है? हायर कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन की तरफ through a semi permeable membrane. तो यहाँ पर आप देखिए ये प्लांट की रूट है, ये इसकी रूट हेयर है, रूट हेयर के द्वारा ही Absorption होगा पानी का। सबसे पहले वाटर मॉलिक्यूल यहाँ क्या हुआ? एब्जॉर्ब हुआ और एब्जॉर्ब होने के बाद फिर वो उसके अंदर एब्जॉर्ब होकर के अंदर जाता है। तो यहाँ पर देखिए जो ये आपका सेल है, इस सेल के अंदर रूट की जो ऑस्मोटिक पोटेंशियल है वो 2 टू 8 एटमॉस्फेरिक प्रेशर पे होता है और सॉइल का जो ऑस्मोटिक पोटेंशियल है वो बिलो 2 एटमॉस्फेयर है। इसका मतलब क्या हुआ? सॉइल का ऑस्मोटिक पोटेंशियल या सॉइल के में जो कॉन्सेंट्रेशन है वो पानी की कम है, मतलब उसमें मिनरल्स कम डिसॉल्व है, पानी ज़्यादा है। और सेल सैप के अंदर या सेल के अंदर कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन है, इसलिए यहाँ पर सिंपल ऑस्मोसिस के फिनोमिना के द्वारा वाटर के मॉलिक्यूल रूट हेयर से एब्जॉर्ब होते हैं, क्योंकि सॉइल का ऑस्मोटिक पोटेंशियल बिलो 2 एटमॉस्फेयर है और सेल के अंदर का जो ऑस्मोटिक पोटेंशियल है वो 2 टू 8 एटमॉस्फेयर, मतलब उससे ज़्यादा है। तो इस तरह से osmotic theory of active absorption के थ्रू जो फोर्स यहाँ चाहिए, जो डिफरेंस है वो कहाँ डेवलप हो रहा है? इस रूट इटसेल्फ में डेवलप हो रहा है और अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट हो रहा है, मतलब ऑस्मोसिस के फिनोमिना को, ऑस्मोसिस के रूल को वो फॉलो कर रहा है। अब देखिए जो दूसरी जो है एक्टिव Absorption की थ्योरी है वो है non osmotic theory of active absorption. Non osmotic theory पहले आपने देखी ऑस्मोटिक थ्योरी, मतलब वहां पर अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट हो रहा था, अलोंग ऑस्मोसिस के फिनोमिना से हो रहा था। यहाँ पर नॉन ऑस्मोटिक है, मतलब यहाँ पर ऑस्मोसिस का फिनोमिना काम नहीं करेगा। अब देखिए, कई बार ऐसा भी होता है कि जैसे पहले मैंने आपको बताया कि सेल के अंदर ऑस्मोटिक कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा थी ऑस्मोटिक पोटेंशियल और सॉइल का ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम था, तब तो वहाँ पर ऑस्मोसिस का फिनोमिना हुआ और ऑस्मोटिक थ्योरी वहाँ पर काम की। लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि जो सॉइल का ऑस्मोटिक पोटेंशियल है वो जो है हाई होता है और ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो सेल के अंदर है रूट की वो क्या हुआ, वो लो हो गया। अब अगर यहाँ पर हम ऑस्मोसिस को लागू करें तो यहाँ पर भी ऑस्मोसिस का फिनोमिना हो सकता है, लेकिन उस कंडीशन में क्या होगा, जो अंदर का वाटर है वो बाहर की तरफ आ जाएगा। इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, एक्सऑस्मोसिस का फिनोमिना कहते हैं, जो कि हमने पिछले लेक्चर में भी आपको बताया है। तो अब अगर ऐसी कंडीशन में कहीं प्लांट है और पानी उसका जो है बाहर आने लगा, चूंकि सेल के अंदर ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो है वो सेल के अंदर ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो है वो लो है और सॉइल के अंदर ऑस्मोटिक पोटेंशियल ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, ये कंडीशन होने से तो प्लांट सर्वाइव ही नहीं करेगा। लेकिन ऐसा नहीं होता है, एक्सऑस्मोसिस का फिनोमिना वहाँ पर भी नहीं होता है, वहाँ पर भी वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है रूट हेयर के द्वारा। अब देखिए, जब यहाँ पर वाटर का एब्जॉर्प्शन हो रहा है तो यहाँ पर ऑस्मोसिस के फिनोमिना के थ्रू नहीं होगा, अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट ना होकर के अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होगा। मतलब एक जो फिनोमिना है उसके अगेंस्ट यहाँ पर काम है। अब जब उसके अगेंस्ट यहाँ पर काम करना पड़ेगा प्लांट को, तो यहाँ पर उसको किस चीज़ की ज़रूरत होती है, एनर्जी की ज़रूरत होती है। और वो एनर्जी प्लांट को कहाँ से मिलती है, वो एनर्जी प्लांट को मिलती है रेस्पिरेशन से। तो non osmotic theory of active absorption के अकॉर्डिंग अगर सॉइल में भी ऑस्मोटिक पोटेंशियल ज़्यादा है और सेल के अंदर रूट की ऑस्मोटिक पोटेंशियल कम है ऑस्मोटिक पोटेंशियल, तब भी पानी सेल के अंदर ही जाएगा, रूट की रूट से बाहर नहीं आएगा। वो अलग बात है कि वहाँ पर वो दूसरे प्रोसीजर से ये काम वहाँ पर होगा, वहाँ पर अलोंग द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट ना होकर के अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट होगा, एनर्जी की ज़रूरत होगी। अब देखिए इसके एविडेंस में क्या सपोर्ट है, अगर प्लांट में वो चीज़ें जिससे रेस्पिरेशन का फिनोमिना रुक, रुकता है, जैसे कि कुछ पॉइजनस सब्सटेंसेस होते हैं, पोटेशियम साइनाइड है, सोडियम एजाइड है, उनको डाल दीजिए तो रेस्पिरेशन का फिनोमिना रुक जाएगा, रेस्पिरेशन रुकेगा तो वाटर एब्जॉर्प्शन का फिनोमिना भी रुकेगा। इसी तरह से अगर सॉइल में ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी है तो भी वाटर का एब्जॉर्प्शन रुक जाता है। क्यों? क्योंकि जब ऑक्सीजन होगी तभी वहाँ पर रेस्पिरेशन का फिनोमिना होगा, जब रेस्पिरेशन होगा तो वहाँ पर एनर्जी जनरेट होगी। इसी तरह से एक हार्मोन है आपका जो आप आगे पढ़ेंगे, ऑक्सिन। ऑक्सिन हार्मोन जो है वो रेट ऑफ रेस्पिरेशन को बढ़ाता है। तो अगर आप ऑक्सिन भी दे दीजिए तो वहाँ पर भी रेट ऑफ रेस्पिरेशन जब बढ़ जाएगा तो उसकी वजह से एब्जॉर्प्शन आपका प्लांट में बढ़ जाएगा। तो ये जो एविडेंसेस हैं ये non osmotic theory of active absorption को सपोर्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हमने आपको मैकेनिज्म ऑफ वाटर Absorption में एक्टिव Absorption की मैकेनिज्म को एक्सप्लेन किया, उसकी दोनों थ्योरियों को एक्सप्लेन किया। अब जो एक्टिव Absorption का फिनोमिना प्लांट में हो रहा है इसका एविडेंस क्या है, क्योंकि साइंस में कोई भी चीज़ बिना एविडेंस के नहीं मानी जाती है। तो जो प्लांट हैं, हमने क्या बताया, ये जो एक्टिव Absorption का फिनोमिना उन प्लांट्स में होता है जहाँ पर रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन या तो हो ही नहीं रहा है, बहुत स्लो है या हो ही नहीं रहा है। तो ऐसी कंडीशन में आपने देखा होगा कभी-कभी कि जब आप सुबह उठते हैं तो कुछ पौधे ऐसे होते हैं जिनकी लीफ की मार्जिन के ऊपर वाटर की ड्रॉप्स लगी हुई होती हैं। तो वो जो वाटर के ड्रॉप्स आपकी निकल रही हैं वो एक फिनोमिना प्लांट में होता है, गटेशन का फिनोमिना, या हम इसको एक्सुडेशन बोलते हैं। तो गटेशन और एक्सुडेशन के फिनोमिना जो प्लांट में होता है वो उन प्लांट्स में होता है जिनमें या तो सोर्स ट्रांसपिरेशन होता है या ट्रांसपिरेशन बिल्कुल नहीं होता है। तो वाटर का जो लॉस है वो वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में होता है गटेशन के द्वारा या एक्सुडेशन के द्वारा। तो ये जो गटेशन और एक्सुडेशन का फिनोमिना है ये तब होता है प्लांट में जब वहाँ पर रूट प्रेशर ज़्यादा होता है, और ये गटेशन और एक्सुडेशन का फिनोमिना जो है एक्टिव Absorption की थ्योरी को सपोर्ट करता है, एक्टिव Absorption की थ्योरी को एक एविडेंस प्रोवाइड करता है। तो इस तरह से देखिए एक्टिव Absorption की जो थ्योरी है उसका एविडेंस कहाँ से आता है, जो प्लांट में गटेशन या एक्सुडेशन का फिनोमिना होता है। धन्यवाद।